वेलकम बैक मैं यूटूब चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे WhatsApp पे किये चार्ट को आप कैसे बीना डिलेट किये हुए उसे चीपा सकते हैं आप किसी से भी बात किये हो उसे आप बीना डिलेट किये हुए चीपा सकते हैं और जब चाहे तब निकाल भी सकते हैं तो अगर आप भी चाहते हैं WhatsApp पे जो भी चार्ट किये हुए उसे चुपाना और जब चाहे उसे निकालना बीना डिलेट किये हुए तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें मैंने इस वीडियो में बहुत ही कम समय में WhatsApp पे किये चार्टिंग को चुपाने के लिए Simply हमें WhatsApp पे जाना है WhatsApp पे जाने के बाद यहां से थिरी डॉर पे प्रेस करना है और यहां बहुत सारे अप्सन देखने को मिलेंगे जैसे New Group, New Boardcast, Link Device, Stored Message, Payment, Settings तो Simply हमें Settings में जाना है Settings में जाने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा तो Simply हमें यहां से चार्ट में चले जाना है Charts में जाते ही Chart History पे जाना है तो आपके पूरे चार्ट का एथिद दिखा देगा और इसमें से अगर चाहते हैं आप चार्ट को चीपाना तो Simply यहां Achieve All Charts में प्रेस करेंगे और यहां Permission माएंगा तो हमें OK कर देना है OK करने के बाद यहां हमारे देखिए कोई भी हमारा चार्टिंग होगा WhatsApp पे उन्हें दिखेगा तो यह होगी Long Process हो गया और सभी के चीपाना चाहते हैं और फिर अगर आप यहां से चाहते हैं निकालना तो Simply हमें यहां थिर दर पे प्रेस करना होगा फिर यहां Settings में जाना है Settings में जाने के बाद यहां पे चार्ट पे जाना है चार्ट पे जाने के बाद यहां से चार्ट हिस्ट्री में जाके यहां जाने के बाद यहां बहुत सारे option देखने को मिलेंगे तो यहां on achieved all chart कर देना है और यहां permission माएगा हमसे यहां से okay कर देना है okay कर देने के बाद ही देखिए आपका पूरा जो chart आजाएगा यह हुगा long process और पूरे को achieved करना मतलब पूरे को छीपाना अगर आप चाहते हैं किसी एक को छीपाना तो simply आप जिसे भी छीपाना चाहते हैं उस पर आप long press कीजिए और यहां आप उपर बहुत सारे option देखने को मिलेंगे तो यहां यहां 3 dot के बाद यहां पर ऐसा कुछ option देखने को मिलेगा तो simply हमें यहां पर प्रेस करना है यहां पर प्रेस करते हैं यह देखिए बीना चाट डिलेट हुए आप इसे जीपा सकते हैं और इसे जब चाहें यहां से निकाल भी सकते हैं तो simply यहां से निकालने के लिए WhatsApp चाट को निकालने के लिए तो simply हमें नीचे चले आना है पूरा और यहां आने के बाद यहां पे छोटा सा दिखेगा achieved one इसका मतलब किसी की एक चाट को आपने achieved किया हुआ है तो simply यहां पे प्रेस करना है प्रेस करने के बाद देखिए हमें जिस चाट को हमने छिपाया हुआ था वो यहां पे शो कर रहा है तो अगर आप चाहते हैं इस चाट को फिर से बाहर लाना तो simply यहां पे hold प्रेस करना है hold प्रेस करने के बाद यहां पे बहुत सारे option देखने को मिलेंगे तो simply three dot के बोगल में जो option देखने को मिल रहा है वहाँ पर press करना है यहाँ पर press करते ही देखिए यह चार्ट अपने आप यहाँ आ जाएगा अगर आपको वीडियो आचा लगा हो तो please वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और comment में बताएं आगे आपको कौन सी टॉपिक पर वीडियो चाहिए मिलते हैं नई एक अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए